वेल, आप लोगों ने इंटरनेट पर कई बार सुना होगा कि एक warren buffet indicator नाम की एक चीज होती है, बट वो होती ही क्या है? ऐसा कौन सा इंडिकेटर है जिसका नाम ही warren buffet indicator है? अगर वो आपको पता लग जाए तो क्या आपकी Stock Market में कुछ हेल्प हो सकती है? ज़रूर हो सकती है, और उसे आज आप समझने वाले हो डिटेल में। इनफैक्ट उसके अंदर कुछ चेंजेस भी हैं जिसे हम बोलते हैं न्यू warren buffet indicator, जिसके बारे में इंटरनेट पर शायद ही आपको कोई बताएगा। बट आज हमारे साथ कनेक्टेड है one and only mister C A Ankush Jain, जो कि एक सेबी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल है, जो कि आपको warren buffet indicator के बारे में भी बताएंगे। और आपको इस वीडियो के अंदर warren buffet बोलते हैं ना कि आपको स्टॉक्स को तब खरीदना चाहिए जो जब वो अपनी intrinsic value से भी कम पर मिले। तो कैसे पता लगता है कि intrinsic value क्या है किसी stock की? तो बहुत डिटेल में आपको सीखने को मिलने वाला है और बहुत कमाल की एजुकेशन होने वाली है इस वीडियो के अंदर। हम एक फाइनेंशियल ट्रांसफॉर्मेशन सीरीज के अंदर हैं, तो ये चीज़ें जो आपको कहीं नहीं मिलेंगी इस सीरीज के अंदर हम देने की कोशिश कर रहे हैं। सो सर शुरू करते हैं आज की इस वीडियो के साथ।
जी, thank you Pushkar ji. So Warren Buffett indicator एक ऐसा इंडिकेटर होता है जो दर्शाता है कि मार्केट में किस सिचुएशन में मार्केट ओवर वैल्यूड रह सकता है या किस सिचुएशन में अंडर वैल्यूड रह सकता है। अगर उसका फॉर्मूला हम देखना चाहें तो warren buffet indicator का फॉर्मूला है total market capitalisation divided by GDP.
हम्म,
जितनी ज़्यादा जीडीपी होगी और जितना कम मार्केट कैप होगा, वो सिचुएशन में मार्केट सबसे कम दामों में मिलने की कोशिश हो सकती है। मतलब वो सबसे कम दामों में उस समय आपको मार्केट में स्टॉक्स मिलने की गुंजाइश होती है। इसका बेस उस समय में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, जितना भी cash आप होल्ड करते हैं उस समय मार्केट में लगाने की कोशिश करना चाहिए।
तो उस टाइम पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए लोगों को, राइट।
ये बेसिकली रेशो, इसमें टोटल फाइव जोन्स होती है, जहाँ पे अगर 63% से लेस देन और इक्वल टू रहता है तो वो सबसे अच्छी सिचुएशन होती है जहाँ पे आपको पैसा लगाना चाहिए, क्योंकि वो सिग्निफिकेंटली अंडर वैल्यूड होता है उस समय Stock Market.
इसे आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, यहाँ पे रेशियो है। एक तो टोटल मार्केट कैप है, तो टोटल मार्केट कैप कैसे निकलेगा? मार्केट में जितनी भी कंपनीज हैं, हर कंपनी का अपना मार्केट कैप होता है। भाई आईटीसी का अपना एक मार्केट कैप है, रिलायंस का अपना है, टाटा मोटर्स का अपना है, सबका अपना है। तो जितनी कंपनीज लिस्टेड है उन सब का मार्केट कैप जोड़ दीजिए और उसे डिवाइड कर दीजिए पूरे देश की जीडीपी से। अब ये डेटा आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा। अब आज की डेट में आपको डायरेक्टली वेबसाइट ही मिल जाती है जो कि आपको बता देते हैं कि अभी मार्केट क्या चल रहा है। जैसे अभी आप देखेंगे जिस दिन हम ये वीडियो बना रहे हैं तो अभी 99.18% इसका रेशियो का फिगर आ रहा है। एग्जाम्पल के लिए देखो, मार्केट कैप बाय जीडीपी जो है अगर वो 63% से कम होता है तो सिग्निफिकेंटली अंडर वैल्यूड है। यहाँ पर आप 100% क्वांटिटी से परचेजिंग कर सकते हो। और उसके बाद 63 से 81, 81 से 99, 99 से 117 और 117% के ऊपर सिग्निफिकेंटली ओवर वैल्यूड है। अब ये अंकुश जी मुझे लगता है काफ़ी लोगों को शायद पढ़ लिया होगा, पता लग गया होगा, बट जो इसका एक मॉडिफाइड वर्जन है वो आप लोगों को बताइए कि उससे वो बेहतर जजमेंट कैसे लेकर आ सकते हैं।
हम्म। मॉडिफाइड वर्जन बेसिकली ये है कि जहाँ पे भी total market cap divided by GDP plus total assets of central bank,
यहाँ पे हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं।
Reserve bank of India के बारे में हम बात कर रहे हैं कि उनके पास जितनी भी टोटल एसेट्स है उसको हम कंबाइन कर देंगे जीडीपी से, तो वो एक टोटल अमाउंट निकलेगा।
हम्म,
उसको हम मार्केट कैप को इस अमाउंट से डिवाइड करेंगे तब जाके हमारा एक रेशो निकलेगा।
हम्म।
वो रेशो में अगर 56 परसेंट या उससे लेस रहता है तो वो भी एक सिग्निफिकेंटली अंडर वैल्यूड सिचुएशन होती है। इसी प्रकार से जब ग्रेटर देन 105 परसेंट हो जाता है तो मार्केट एकदम ओवर वैल्यूड सिचुएशन में पहुंच जाता है।
और अभी 89 परसेंट के आसपास है, तो मतलब modestly over valued.
अभी 89 परसेंट के आसपास है, Modestly over valued है। बट ये रेशो को हमें उस समय यूज़ नहीं करना चाहिए जब मार्केट में एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ें चल रही हो, जैसे कि अभी इलेक्शन का दौर चल रहा है। इस समय हो सकता है ये रेशोज ज़्यादा दिखें, इस वजह से हमें लगे कि मार्केट आज की तारीख में काफ़ी टॉप में चल रहा है।
हम्म।
बट ये न्यूज़ जैसे ही ख़त्म हो जाती है, जैसे ही ये इलेक्शन ख़त्म हो जाते हैं, तो वापस से ये रेशो नीचे आना चालू हो जाएगा, क्योंकि जीडीपी बहुत तेज़ी से भागना चालू हो जाएगी देश की।
हम्म ओके।
तो उस सिचुएशन में हमको ये सब रेशोज़ को नहीं देखना चाहिए। नॉर्मल सिनेरियो में ये इंडिकेटर सबसे बेस्ट इंडिकेटर है आपको समझने के लिए कि मार्केट नीचे चल रहा है या ऊपर चल रहा है और किस समय आपको किस stock पे पैसा लगाना चाहिए।
तो मैंने कई बार सुना है कि Warren Buffett इस इंडिकेटर को यूज़ करके बहुत बार मार्केट का बॉटम और टॉप भी आइडेंटिफाई कर चुके हैं।
जी बिल्कुल।
तो मतलब उसके बारे में आप प्लीज़ लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे गाइड कीजिए।
जी, सो ये इंडिकेटर से Warren Buffett साहब को ये जानकारी मिल जाती थी कि भाई आज के तारीख में ऐसा समय चल रहा है जब हमें पैसा लगाना चाहिए दबा के, क्योंकि वो हमेशा cash होल्ड करने की कोशिश करते हैं, cash रिच रखते हैं अपने आप को बर्कशायर हैथवे में, और जब भी उनको मौका मिलता है कि ये ये वाले रेशो में आ चुका है तो वो दबा के अच्छी अच्छी कंपनियों को खरीदना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि उन्होंने कोका कोला खरीदा था, तो कोका कोला में भी उनसे एक मिस्टेक ज़रूर हो गई थी कि कुछ सालों बाद उन्होंने 50 परसेंट उसका बेच दिया था जो शेयर्स खरीदा था उसकी जी प्रॉफिट में प्रॉफिट बुक कर लिया, जल्दी प्रॉफिट बुक कर लिया था।
हम्म। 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 प्रॉफिट में जल्दी प्रॉफिट बुक कर लिया, जल्दी।
उसके बाद ही उन्होंने रूल बनाया था कि भाई मैं जो भी शेयर्स खरीदूंगा जीवन भर के लिए खरीदूंगा, मतलब मरते दम तक वो शेयर को होल्ड करूंगा।
हम्म।
उसके बाद उन्होंने कोका कोला का एक भी शेयर नहीं बेचा।
ओके।
और वो उनका एक बहुत बड़ा वाक्य है कि वो हमेशा बोलते हैं कि आप सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंसी को ध्यान में रखिए, जो चीज़ आपको समझती है उसी में इन्वेस्ट करिए। जैसे आप देखेंगे तो अभी तक उन्होंने, आज से पाँच साल पहले तक उन्होंने सॉफ्टवेयर की कोई भी कंपनी में इन्वेस्ट नहीं किया था।
हम्म।
अभी रिसेंटली उन्होंने एप्पल में होल्डिंग बनाई है अपनी, बट उसके पहले तक वो कभी भी IT stocks में इन्वेस्ट नहीं करते थे क्योंकि वो बिजनेस उनको समझ नहीं आता था।
हम्म। हम्म।
सो ये इंडिकेटर काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है किसी भी निवेशक के लिए, किसी भी यूज़र्स के लिए कि भाई किस सिचुएशन में उनको मार्केट में दाव खेलना है।
तो I think आपने इसे तो नोट कर लिया होगा, और अब आगे जब भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आप ये खुद से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मार्केट ओवर वैल्यूड चल रही है या अंडर वैल्यूड चल रही है। अब ये समझने के बाद सर नेक्स्ट स्टेप आता है कि Warren Buffett खुद बोलते हैं कि स्टॉक्स को तब खरीदना चाहिए जब intrinsic value से कम पे मिले।
जी।
अब यहाँ से हम थोड़ा सा डीप जाने वाले हैं, बट समझना ज़रूर, हमारे साथ एक चार्टेड अकाउंटेंट बैठे हैं जो कि एक सेबी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल भी हैं, तो इनसे आप जितनी आज गाइडेंस ले सकते हो ज़रूर लो। तो सर यहाँ से मैं चाहूँगा कि आप लोगों को ये बताइए कि intrinsic value को कैसे आइडेंटिफाई किया जाए, क्या हम सिर्फ discounted cash flow method से आइडेंटिफाई करेंगे, किस तरीके से हम इस नतीजे पे पहुँचेंगे कि अभी intrinsic value के अकॉर्डिंग ये फेयर वैल्यूएशन है।
जी। जी, intrinsic value को निकालने का काफ़ी तरीके हो सकते हैं, काफ़ी मापदंड हो सकते हैं। कोई चाह कोई चाहे तो निकाल सकता है फ्री Cash Flow Method से, कोई निकालना चाहे तो अर्निंग मेथड से निकाल सकता है, कोई निकालना चाहे तो डिविडेंड मेथड से निकाल सकता है।
हम्म।
उसमें क्या होता है कि हम कुछ सालों के प्रीवियस डेटा को लेते हैं। प्रीवियस डेटा में जैसे कि Cash Flow Method अगर मैं पकड़ लेता हूँ तो फ्री Cash Flow को हम कुछ सालों के लेते हैं।
हम्म। हम्म।
फ्री Cash Flow को हम डिवाइड करते हैं one plus rate of interest से।
हम्म।
रेट ऑफ इंटरेस्ट जो भी आपको लगता है कि ये बेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है, उसको हम फ्यूचर नंबर ऑफ ईयर्स के लिए ग्रोथ के साथ ऐड कर देते हैं।
हम्म।
जो भी नंबर निकल के आता है उसके बेसिस पे आपको एक intrinsic value डिराइव हो जाती है।
आई थिंक ये बहुत जल्दी निकल जाएगा लोगों के ऊपर से। इसे आ, आपने यहाँ पे तीन मेथड्स बताए।
जी,
सो हमने Discounted Cash Flow Method की बात करी, हमने डिविडेंड मॉडल की बात करी और हमने अर्निंग मॉडल की बात करी।
अर्निंग मॉडल की।
तो अभी आप डिविडेंड से शुरू कीजिए। Dividend Cash Flow Method के एग्जाम्पल के साथ बताइए लोगों को, जिससे आम आदमी को भी समझ आए।
जी,
तो यहाँ पे सब चार्टेड अकाउंटेंट नहीं बनना चाहते, तो इसीलिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो लोग अप्लाई कर पाए।
ओके जी, बिल्कुल मैं बताने की कोशिश करूँगा कि फॉर एग्जांपल मेरे को पिछले दस साल के मुझे डिविडेंड मिल जाते हैं।
अभी हम किस पर हैं, कौन सा मेथड डिस्कस करें सबसे पहले?
अ, सबसे पहले अगर हम free Cash Flow Method discuss करेंगे तो मेरे ख्याल से वही एक तरीका आपको हर एक चीज़ का आंसर दे देगा।
ठीक है, तो हम Discounted Cash Flow Method को डिस्कस करते हैं।
Discounted Cash Flow Method को हम डिस्कस करते हैं। So discounted cash flow method में आपको पिछले दस साल के, पंद्रह साल के, जितने भी सालों के आपको फ्री Cash Flow मिल जाते हैं।
हम एक काम करते हैं सर, हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक लाला जी की एग्जांपल ले लेते हैं जिनकी एक गारमेंट्स की शॉप है।
बिल्कुल, आप चाहें तो मैं वीएसटी इंडस्ट्रीज़ का भी ले सकता हूँ।
आप
अगर एक्सेल में कैलकुलेशंस भी देखना है तो वो भी मैं आपको दिखा सकता हूँ।
वो वही वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि हम एक एग्जांपल लेके चलेंगे तो बेटर रहेगा। तो वीएसटी इंडस्ट्रीज़ का हमने लास्ट वीडियो में बात करी थी, तो इसीलिए हम उसी एग्जांपल उठा लेते हैं, वहाँ से कंटिन्यू कर लीजिए।
जी, वही वही एग्जांपल उठा लेते हैं, वहीं पे मैं आपको दिखा देता हूँ, स्क्रीन में दर्शकों को दिख भी जाएगा।
जी, तो मैं इस तरीके से समझाना चाहता था कि अगर कोई आदमी ये कहे कि भाई एक दुकान मिल रही है और एक लाला जी की गारमेंट शॉप है, वो पिछले दस साल से वो गारमेंट शॉप चला रहे हैं और वो कह रहे हैं जी मेरे से पचास लाख में दुकान खरीद लो, तो क्या हमें वो खरीदनी चाहिए नहीं खरीदनी चाहिए?
हम्म। जी। हम्म।
तो अभी ये जो मेरा क्वेश्चन भी है ना, तो शायद जब आप Discounted Cash Flow Method समझाएंगे तो ये जो सवाल हो सकता है ये बिल्कुल बेसिक लेवल पे लोगों को समझ आ गया होगा सवाल, इसका भी आंसर लोगों को मिल जाएगा।
बिल्कुल, बेशक लोगों को इसका जवाब भी मिल जाएगा, क्योंकि वो एक तरीका होगा जिससे intrinsic value निकल जाएगी कि बिजनेस की एक्चुअल वैल्यू क्या होनी चाहिए।
राइट राइट, कि हमें वो पचास लाख में खरीदना महंगा है या सस्ता है, तो वो भी समझ जाएंगे।
खरीद जी
तो उसके लिए आप शायद चाहे तो लोगों को एक्सेल पे ले आइए।
बिल्कुल, मैं एक्सेल में स्क्रीन में ले जा लेता हूँ आप लोगों को। तो Pushkar जी, हम स्क्रीन में आ गए हैं जहाँ पे हम देख रहे हैं कि फ्री Cash Flow को मैंने 2012 से लेकर 2023 तक के को लिख लिया है यहाँ पे लाइन से।
एक बार लोगों को बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बताना पड़ेगा सर फ्री Cash Flow भी क्या है, तो आप बता दो चलो, वरना मैं ही बता सकता हूँ।
जी Free cash flow basically ये कैश फ्लो होता है कि जो भी cash कंपनी के पास होता है जिसे वो आज के आज कहीं पे भी किसी को देना चाहे या निकाल के इन्वेस्ट करना चाहे तो कर सकती है। That is a free cash flow.
Right. But आप ये भी बताइए कि माइनस में क्यों आता है?
ये माइनस में तब आ सकता है जब अगर कंपनी ने कोई इन्वेस्टमेंट करी है, इन्वेस्टमेंट तब करी है किसी बैंक से लोन लेके, तो उसका हो सकता है कि cash नेगेटिव हो जाए, तो उस सिचुएशन में ये नेगेटिव आ सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
So basically free cash flow को हमने यहाँ से लाइन से लिख दिया है 2012 से 2023 तक के का।
हम्म।
इसमें हम ट्रेंड आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि हर साल ईयर ऑन ईयर क्या ट्रेंड रह रहा है फ्री कैश फ्लो का, जो हमें दर्शाता है कि कभी कम कभी ज़्यादा हो रहा है।
हम्म। राइट।
इसके बाद हमने नंबर ऑफ शेयर्स लिख लिए हैं, करंट मार्केट प्राइस किस समय में क्या रहा था, तो इसमें हमने थर्टी फर्स्ट मार्च का हर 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 साल का रेट लिया हुआ है।
हम्म। हम्म।
इसके बाद हमने मार्केट कैप निकालने की कोशिश करी है हर ईयर का कि क्या मार्केट कैप रहना चाहिए टेंटेटिव, और उसके बाद आर ओ आई इन cash, यहाँ पे एक फॉर्मूला लगाया हुआ है जिससे हम ये समझ रहे हैं कि free cash flow divided by market cap, तो वो कितना परसेंटेज आता है
हम्म। Free cash flow divide by market cap, तो मार्केट कैप नीचे रहेगा और फ्री कैश फ्लो ऊपर रहेगा।
divided by market cap. मार्केट कैप नीचे रहेगा, फ्री कैश फ्लो ऊपर रहेगा।
अच्छा, ठीक है।
मतलब हम सिर्फ ये समझना चाह रहे हैं कि हमारा cash कितने टाइम में निकल सकता है मार्केट कैप के बेसिस पे।
मतलब आप ये कहना चाहते हो कि अगर एक कंपनी को मार्केट वैल्यू कर रही है पाँच हज़ार करोड़ का, तो हमारे पास कितने परसेंटेज ऑफ cash है, ये आप बताना चाह रहे हैं।
जी, यस, कितने परसेंट cash है
ठीक है। मतलब हम अगर इसे में अब लाला जी की बात करें, क्योंकि वो लोगों को समझ आएगा, लाला जी की कपड़े की दुकान है, तो उनके गले में पड़े हैं पाँच लाख रुपए या ढाई लाख रुपए, ढाई लाख रुपए, और वो मांग रहे हैं पचास लाख उस गले के साथ, है ना?
इसमें ल... जी बिल्कुल, जी जी, ढाई लाख रुपए, हाँ हाँ,
तो वो जो गले में ढाई लाख पड़े हैं वो हो गया इनका free cash flow, right?
free cash flow, जी
और जो पचास लाख मांग रहे हैं वो एक तरीके से मार्केट में जो उनकी एक्चुअल में वैल्यूएशन लगी होगी या लगा रहे हैं वो वो मार्केट कैप हो गया।
करेक्ट,
तो पाँच परसेंट उनके पास वो है।
जी। तो इसमें बेसिकली यही है कि आपके पास cash कितना है आपके टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन की एवज में।
जी, क्योंकि मैं फोकस करूंगा उन लोगों के हिसाब से। आप यहाँ पे चार्टेड अकाउंटेंट हैं, आप कुछ ऐसा ना बोल जाएं कि बिगनर्स को बिल्कुल ही नहीं समझ आए, तो मैं बिल्कुल ऐसे एग्जांपल्स लूंगा कि वो चाहे सीख रहे हैं discounted cash flow, पर उन्हें समझ ऐसे है कि वो लाइफ में कभी भूले ना।
जी
जी।
बिल्कुल सही बात है। सो, हम यहाँ पे अब टोटल कर लेते हैं कि फ्री कैश फ्लो टोटल कितना आ रहा है और मार्केट कैप आज की तारीख में अगर टोटल हम करते जाते हैं तो कितना आता।
हम्म। जी।
अब ये free cash flow divided by market cap हम करते हैं तो हमारा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट निकल जाता है कि फ्री कैश फ्लो आज तक कितना निकाल लिए होते हैं हमने, उसका एक परसेंटेज निकल चुका है जो कि 3.79% है। उसके बाद हम देख रहे हैं कि सी ए जी आर क्या है, मतलब फ्री कैश फ्लो जब फर्स्ट ईयर था, फर्स्ट ईयर से एट नाइन्थ ईयर तक आते तक कितना इंक्रीज हो चुका है, उसकी डेंसिटी क्या है।
राइट।
उसके बाद हम उसको कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं कि इसका फ्री कैश फ्लो का करंट मार्केट प्राइस से मल्टीप्लाई करके हम निकाल रहे हैं कि आज के तारीख में मार्केट कैप कितना है।
हम्म।
उसको देखने के बाद हम निकालने की कोशिश करते हैं कि अगर हमारा मार्केट कैप का 3.79 परसेंटेज का हमारा अगर फ्री कैश फ्लो होता तो आना कितना चाहिए था नेक्स्ट ईयर, तो उसका हमने 199 निकाल लिया है,
हम्म। हम्म। मतलब वन नाइन्टी नाइन करोड़।
199 करोड़।
ओके।
तो 199 करोड़ हम इससे टेंटेटिव निकाल पा रहे हैं कि 199 करोड़ इनका मिनिमम फ्री कैश फ्लो हो सकता है नेक्स्ट ईयर और आने वाले समय में।
हम्म।
मतलब कि ये एवरेज फ्री कैश फ्लो है बेसिकली।
दोस्तों इसका मतलब एक बार को मैं आपको समझाना चाहूँगा। एक तो ये समझ आ गया कि आपको लाला जी के गले में ढाई लाख रुपए पड़े हैं। ये जो फ्री कैश फ्लो है ये हर साल cash आ रहा है। इसका मतलब ये है कि हर साल लाला जी के गले में इतना cash और इकट्ठा हो जाता है। तो अगर आज कोई पचास लाख की दुकान खरीद लेगा और मान लीजिए ढाई ढाई लाख रुपए हर साल आ रहा है, बट जब वहाँ पर उन्होंने सी ए जी आर लिखा, compounded annual growth rate on cash flow, तो अगले साल वो कैश फ्लो कितना बढ़कर आने की संभावना है, उसके बेसिस पे यहाँ पे लिखा कि अगर आज कोई इस कंपनी को, जो ये वी एस टी इंडस्ट्रीज है एग्जाम्पल, इसे बावन सौ साठ करोड़ के आसपास खरीद लेगा तो उसके पास लगभग 200 करोड़ का कैश फ्लो भी आएगा।
बिल्कुल जी, खरीद लेगा,
अगर वो खरीद लेगा, और वो लगभग छः पॉइंट तीन दो दशमलव से बढ़ भी रहा है तो ईयर ऑन ईयर।
बढ़ भी रहा है ईयर ऑन ईयर।
तो हमें ये समझना ज़रूरी है कि आज जो मैं पैसा लगा रहा हूँ किसी बिजनेस को खरीदने के लिए, कितने टाइम में मेरे पास इतना cash आ जाएगा जो पैसा मैंने आज लगाया है।
यस,
अगर आपने पचास लाख लगाया किसी बिजनेस के लिए तो पचास लाख वापस कब आएगा आपको, तो कितने साल लगेंगे।
कितने साल लगेंगे उसमें? जी
तो अभी तक हमने ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करी है, राइट। ये शीट आप बिल्कुल डरिएगा मत, ये शीट में जो फॉर्मूलेज लगे हैं हम ट्राई करेंगे इस शीट का एक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दें, सो दैट आप किसी भी इंडस्ट्री का, किसी भी बिजनेस का इसी तरीके से आपसे फॉर्मूले के हिसाब से आप फिगर्स डालिए और आपको यहाँ पर सारे रिजल्ट्स आ जाएंगे।
जी जी बिल्कुल।
जी।
सो, अब हम नीचे जाते हैं तो यहाँ पे हमने फर्स्ट ईयर का ले लिया है 199.48 जो कैश फ्लो था उसमें हम 7.5 परसेंट का हम समझते हैं कि हर साल ईयर ऑन ईयर ग्रोथ होनी चाहिए, क्योंकि इन्फ्लेशन भी हमारा सात परसेंट का हो जाता है कम से कम छः से सात परसेंट का।
हम्म। हम्म।
तो उस हिसाब से हम हर ईयर में 7.5 परसेंट का इंक्रीमेंटल ऐड किए हैं।
ओके।
और उसी के साथ डिस्काउंटिंग फैक्टर हमने 7.5 परसेंट यूज़ किया है। इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हर कोई यूज़ कर सकता है, इसको यूज़ करने का हर किसी का अपना अलग तरीका हो सकता है।
हम्म।
तो मैंने यहाँ पे 7.5 परसेंट का डिस्काउंटिंग फैक्टर यूज़ किया है। जब मैं डिस्काउंटिंग फैक्टर का मल्टीप्लाई करता हूँ अपने फ्री कैश फ्लो से तो मेरा एक डिस्काउंटेड फ्री कैश फ्लो निकल जाता है, जो मुझे एक टोटल वैल्यू निकाल के दे देता है। तो Pushkar जी स्क्रीन में दिख रहा है, मैंने पूरे फ्री कैश फ्लो ऑलरेडी लिख लिए हैं, डिस्काउंटिंग फैक्टर ऑलरेडी डाल चुका है और साथ ही साथ आगे ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट क्या रह सकते हैं वो भी डाल चुके हैं। तो अब मेरे ख्याल से मैंने आपको बैक स्टेज ऑलरेडी समझाया है, तो शायद दर्शकों को आप और भी अच्छे से समझा सकते हैं एकदम आसान भाषा में।
हम्म। सी सर तो चार्टेड अकाउंटेंट है, आप इनसे अगर फाइनल एग्जाम की प्रिपरेशन कराना चाहते हैं तो वो आपको काफ़ी अच्छा समझाएंगे। पॉइंट यहाँ पर यह है कि मुझे पता है बेसिकली लोगों को किस भाषा में शायद समझ आएगा, तो हम वही एग्जाम्पल ले लेते हैं। लाला जी की दुकान है भाई, पचास लाख रुपए में वो बेचना चाह रहे हैं। तो अगर आप स्क्रीन को देखोगे, कैलकुलेशन को देखोगे, तो कई सारे लोगों को नंबर फोबिया होता है सर। नंबर फोबिया वाला नंबर ज़्यादा देखना नहीं चाहते, बट बिजनेस समझ आता है, एक ही नंबर पसंद आता है, वो होता है बैंक का बैलेंस, वो बढ़ता रहना चाहिए ना, वो नंबर सबको अच्छा लगता है।
करेक्ट जी।
और एक कई लोगों को अपनी गर्लफ्रेंड का नंबर भी अच्छा लगता है, तो फिर वो बैंक के बैलेंस बढ़ाने की तरफ ध्यान नहीं देते। एनीवेज, तो इन बातों से कुछ नहीं होता, सिर्फ मौज मस्ती हो जाती है, थोड़ा लोगों का टेंशन आ जाता है, वरना ना ये ऐसा लगेगा कि हम
ऐसे मौज मस्ती वाले लोगों को कमेंट डालना चाहिए।
सर पॉइंट ये पता है क्या कि पैसे सबको कमाने हैं।
हम्म।
पॉइंट ये है कि उन्हें ऐसा लगेगा कि मैं ना किसी अकाउंटिंग क्लास में आ गया, तो ऐसा नहीं लगना चाहिए।
करेक्ट।
बिजनेस को ईजी तरीके से समझाते हैं। देखो discounted cash flow method जो है, अब ये discounted cash flow का मतलब क्या है इसे समझते हैं। यहाँ पे मैं बहुत आसान तरीके से समझाता हूँ। आज लाला जी की दुकान हमने खरीदने की कोशिश करी थी और लाला जी की दुकान जो हम खर, हम खरीदने की कोशिश करना चाह रहे हैं, लाला जी मांग रहे हैं पचास लाख रुपए और हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि ये पचास लाख ज़्यादा या कम है, मतलब वैल्यूएशन की बात हो गई। तो अब आपको ये बताया गया कि भाई ढाई लाख रुपए उनके गले में पड़े हुए हैं, तो अगर मैं पचास लाख की दुकान खरीदूंगा ढाई लाख तो मुझे आज मिल जाएंगे, और ये दुकान क्योंकि चलती रहेगी ये ढाई लाख प्रोड्यूस करती रहेगी। तो हम ये देखते हैं लाला जी जिस भी इंडस्ट्री में है, अब वो गारमेंट्स बेच रहे हैं, तो क्या अगले साल ये पैसा बढ़कर आएगा? आप कहोगे जी हाँ बढ़कर आएगा, भाई दस परसेंट तो बढ़ना ही चाहिए। तो अगर इस साल ढाई लाख आया तो अगले साल पच्चीस हज़ार और एक्स्ट्रा आ जाएगा। तो अगले साल मेरे पास क्या होगा, मेरे पास होगा दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये, बट वो एक साल के बाद आएगा। तो अब हम इसे डिस्काउंट करते हैं और इसे बोलते हैं discounted cash flow. तो एक तो मैंने ग्रोथ ले ली, जब मैंने ग्रोथ ली तो मैंने दस परसेंट की ग्रोथ ले ली कि दस परसेंट के हिसाब से cash बढ़ेगा, पॉइंट नंबर वन। तो इस साल ढाई लाख आया, अगले साल प्लस टेन परसेंट, उसके साल अग, अगले साल भी प्लस टेन परसेंट। तो अभी जब हम यहाँ पर एग्जाम्पल ले रहे थे, हमने यहाँ पर ये देखा कि जो वीएसटी इंडस्ट्रीज है इसके पास 2022 के अंदर 219 करोड़ रुपए आया है, 2023 में ये 241 हो जाएगा, 2024 में ये 266 हो जाएगा, टेन टेन परसेंट हम बढ़ते जा रहे हैं। अब यहाँ पर अगर आप समझे तो जब हम इसे डिस्काउंट करने की बात कर रहे हैं तो आप देखेंगे इन्फ्लेशन जो है, इन्फ्लेशन है उसकी वजह से क्या होगा कि महंगाई बढ़ रही है। अब अगर मुझे 2025 में कोई पैसा देगा 292, आप समझो आपको कोई, हम लाला जी के एग्जांपल लेते हैं, उनके गले में भाई 2025 में दो लाख बानवे हज़ार बोलेंगे ना, 92, तो nine two lakh ninety two thousand rupees आएंगे। तो आज के दिन उसकी वैल्यू होगी दो लाख उन्नीस हज़ार। अगर कोई आपको पाँच लाख सत्रह हज़ार या पाँच सौ सत्रह रुपये देगा 2031 में, तो आज के दिन उसकी वैल्यू होगी 251। इसे हमने डिस्काउंट कर दिया यहाँ पे 7.5 परसेंट से, तो आप देख रहे हो साढ़े छः परसेंट की तो महंगाई है, हमने एक परसेंट ज़्यादा ले लिया। तो आप इसे डेफिनेटली अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से इसे फिगर्स को चेंज कर सकते हैं। बट पॉइंट क्या है, हम लाला जी की ही बात करें तो लाला जी के गले से जो हमें पैसे आने वाले हैं, वो गारमेंट शॉप से हमें पैसे आने वाले हैं, तो दो लाख उन्नीस हज़ार आने वाले हैं, बट मान लो वो एक साल के बाद आने वाले हैं, ये हमने डेटा पहले से लिया है तो ये मानते हैं एक साल के बाद आएंगे, तो आप ईयर पे मत जाइए। तो एक साल के बाद उसकी वैल्यू होगी, अगर वो दो लाख उन्नीस हज़ार है तो दो लाख चार हज़ार रुपये वैल्यू होगी एक साल के बाद आएंगे तो। अगर टू फोर्टी वन या दो लाख चालीस इकतालीस हज़ार रुपये एक साल के बाद आएंगे तो उसकी वैल्यू होगी दो लाख नौ हज़ार रुपये। आई थिंक इतना समझ आ गया। तो इसे हम बोलते हैं discounted cash flow.
अब ये आपको समझ आ गया, ये हमने 2031 तक का तो लिख लिया, बट आपको यार बिजनेस तो उसके बाद भी चलता रहेगा, क्योंकि बिजनेस उसके बाद भी चलता रहेगा। बट अब दो पॉइंट आते हैं यार, 2031 तक तो हमें लगता है कि 10-10 परसेंट के हिसाब से बढ़ेगा, बट उसके बाद का ना हम कह नहीं सकते, शायद इतनी ग्रोथ नहीं आए, बट बिल्कुल मिनिमम ग्रोथ भी बोलो तो भाई ढाई परसेंट की ग्रोथ ले लेते हैं। तो यहाँ पर आपने शायद अंकुश जी ढाई परसेंट का फॉर्मूला लगाया होगा, ठीक है, टू पॉइंट थ्री लगाया आपने, ठीक है, तो वो सबका अपना अलग अलग होता है।
2.3 परसेंट का। जी, अलग अलग हो सकता है।
तो आपने यहाँ पर 2.3 परसेंट के हिसाब से देखा कि इसकी इनफाइनाइट वैल्यू क्या होगी, इनफाइनाइट टाइम्स के अंदर, इनफाइनाइट ईयर्स के अंदर ये लगभग कितना cash हमें लेकर दे देगा। तो अगर हम इसका फॉर्मूला लगाएंगे तो उससे आ रहा है यहाँ पे 9950। तो आप इसे 9950 बोलो या लाला जी के टर्म में बोलो, निन्यानवे लाख पचास हजार रुपए आ जाएगा इनफाइनाइट, और इसे भी आप टोटल प्लस कर दोगे। बट वो जो आएगा वो तो बाद में आएगा, बट उसकी आज की डेट में प्रेजेंट वैल्यू कितनी होगी, उसकी प्रेजेंट वैल्यू होगी, अगर यहाँ पे मैं 9950 बोल रहा हूँ तो उसकी वैल्यू होगी 4491, और अगर आप निन्यानवे लाख पचास हजार सोच रहे हो तो चौवालीस हजार, सॉरी चौवालीस लाख आगे नाइन्टी वन थाउजेंड आप उसे समझ लो। अगर आपको यहाँ तक की बात समझ आती है तो ये समझ क्या आएगा आपको यहाँ पर, अगर आप इसे टोटल करोगे, दोबारा से समझना, जो भी पैसा हमें लाला जी की शॉप से आने वाला है, अगर मैं उसे डिस्काउंट कर दूं, यहाँ पे हमने 50 लाख बोला था, यहाँ पे जो हम कंपनी की एनालिसिस कर रहे हैं इसकी जो मार्केट कैप है वो 5200 करोड़ के आसपास है, 5266 की है। तो हम ये मान लेते हैं लाला जी हमसे 52 लाख रुपए मांग रहे हैं। और आज की डेट में अगर हम discount cash flow method के हिसाब से देखें कि ये हमें कितना पैसा कमा के देने वाली है शॉप, तो आप देखोगे टोटल कैश फ्लो आता है 6759, मतलब 67 लाख से ऊपर का cash आने वाला है, है ना। तो आईवी यहाँ पर intrinsic value है। अब intrinsic value मतलब पर शेयर की intrinsic value क्या है, कैसे निकलेगी, इसे आप अभी हम एक्चुअल में तो हम एक ओरिजिनल लिस्टेड कंपनी का ही कर रहे हैं, तो अगर उसकी मार्केट कैप यहाँ पर आपको देख रहे हो 5266 करोड़ की है, तो उसकी टोटल कैश फ्लो से जो वैल्यू निकली है वो 6759 करोड़ की निकली है। अगर आप उसे टोटल नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दोगे तो आपको पर शेयर की intrinsic value दिखेगी, दैट इज 4389। और अभी जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है, जैसे सीपीएम बोलेंगे करंट मार्केट प्राइस, वो चल रहा है 3420। तो अगर आप इस इंडस्ट्री वीएसटी इंडस्ट्रीज, राइट, तो अगर आप वीएसटी इंडस्ट्रीज को खरीदना चाहते हो या इसका एक शेयर खरीदना चाहते हो या आप लाला जी की दुकान खरीदना चाहते हो, तो लाला जी की दुकान अगर आज वो 52 लाख मांग रहे थे तो हमने यहाँ पर देखा कि इसकी वैल्यू ज़्यादा आ रही है, मतलब उसकी वैल्यू ज़्यादा और वो पैसे कम मांग रहे हैं। इसी तरीके से वीएसटी इंडस्ट्रीज का जो intrinsic value है पर शेयर का वो ज़्यादा है और करंट मार्केट प्राइस कम है, इसका मतलब है सस्ता मिल रहा है। और इस तरीके से आप अच्छी कंपनीज को जल्दी पिकअप कर सकते हो। Discounted cash flow method किसी भी बिजनेस पे आप लगा सकते हो, इसके बहुत सारे कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। एक कॉम्बिनेशन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपने शायद चेंज किया है, आपने शायद पाँच साल तक, एक दो तीन चार पाँच, पाँच साल तक दस परसेंट लिया, राइट?
पाँच साल तक नौ परसेंट इंक्रीज होगा लिया है।
अच्छा नौ परसेंट लिया आपने, ये आपने नौ परसेंट लिया, ठीक है।
जी। यस,
तो नौ परसेंट की ग्रोथ लिया आपने, और इसके बाद
करेक्ट। इसके बाद अपन ने लिया है सिक्स पॉइंट फोर परसेंट से
सिक्स पॉइंट फोर परसेंट से कि उसके बाद ग्रोथ कम हो जाएगी।
ग्रोथ कम हो जाएगी।
तो ये एक अलग कॉम्बिनेशन हो गया यहाँ पर, और आपने डिस्काउंटिंग फैक्टर सेम लिया है, सेम लिया है।
डिस्काउंटिंग फैक्टर सेम लिया है,
तो इसके हिसाब से आईवी आ रही है थ्री वन थ्री वन की, ओके, एंड आपका सीपीएम ज़्यादा चल रहा है, ज़्यादा चल रहा है, मतलब ये intrinsic value से ऊपर है।
थ्री वन थ्री वन की। करंट मार्केट प्राइस चौंतीस सौ बीस चल रहा है, three four eight two zero, intrinsic value से ऊपर है।
अगर हम नौ परसेंट की ग्रोथ ले रहे हैं और six point four percent after five years ले रहे हैं, तो अब देखिए इसी मॉडल के अंदर जब हम दस परसेंट की ग्रोथ मान के चल रहे थे कि दस परसेंट के हिसाब से कैश फ्लो बढ़ेगा, तब वहां पर intrinsic value ज़्यादा थी और शेयर का करंट मार्केट प्राइस कम था।
करेक्ट, आफ्टर फाइव ईयर्स ले रहे हैं।
बट जैसे ही हमने नौ परसेंट की ग्रोथ ली इनिशियल पाँच सालों में, और उसके बाद बोला कि स्लो डाउन आ सकता है, और इसके बाद यहाँ पर कितना लिया, वहाँ पर टू पॉइंट थ्री परसेंट था, same two point three percent लिया है, इससे कम तो क्या ही लेंगे ना।
Two point three percent, yes
तो उसके बाद आपने यहाँ पर टोटल कैश फ्लो के हिसाब से मार्केट यहाँ पर निकाल दिया, ठीक है, intrinsic value निकाल दी।
करेक्ट, intrinsic value,
सो ये मॉडल आई होप आपको शॉर्ट में तो समझ आ गया होगा, कई लोगों को एक बार में नहीं भी समझ आएगा, बट आप इस वीडियो को कई बार देख सकते हैं। यहाँ से आगे कंटिन्यू करते हैं।
बिल्कुल। सो Pushkar जी, काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेनेशन आपने दिया है और बहुत ही ज़बरदस्त एग्जांपल लिया लाला जी का।
हम्म
इसी में मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि जो भी लोग ये मॉडल को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं उन्हें प्रॉपर डिस्काउंटिंग फैक्टर सोच समझ के लेना चाहिए और उसी के साथ साथ अर्निंग ग्रोथ का परसेंटेज जो लेना है उसे भी निकालने के काफ़ी तरीके होते हैं।
हम्म।
तो उसको लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि को, कौन सा अर्निंग परसेंटेज वो ले रहा है उसकी कैश फ्लो को ग्रोथ के लिए।
हम्म हम्म
और आपने लास्ट में ये जो समझाया कि नाइन नाइन फाइव जीरो का जो इन्फाइनाइट वैल्यू आ रहा है, इसमें भी लोगों के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं अलग-अलग ग्रोथ रेट लेने के।
इसका फॉर्मूला बता दीजिए लोगों को अगर कोई नोट करना चाहे तो।
इसका जी, इसका फॉर्मूला बेसिकली ये है कि आपका जो टू ट्वेंटी थर्टी वन का जो कैश फ्लो रहेगा वो कैश फ्लो को आपको डिवाइड करना है discounting factor minus growth rate से।
हम्म तो डिस्काउंटिंग फैक्टर हमने सेवन पॉइंट फाइव परसेंट लिया,
सेवन पॉइंट फाइव परसेंट लिया है, उसको माइनस करना है टू पॉइंट थ्री परसेंट के ग्रोथ रेट से।
राइट।
वो जो भी नंबर आ जाएगा उसको फाइव वन सेवन को वो नंबर से डिवाइड करना है। वो नंबर से हम डिवाइड करेंगे तो हमारा लास्ट जो फाइनल वैल्यू आना चाहिए उस टाइम का इन्फाइनाइट वैल्यू तक के, के लिए पूरी वैल्यू निकल जाएगी और उसको आपने डिस्काउंटिंग फैक्टर के हिसाब से बता दिया है।
हम्म। हम्म राइट।
तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट, मतलब ये जो discounted cash flow method है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपने दूसरे मॉडल में भी ऑलरेडी देख लिया है, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर रोल प्ले करता है कि आप कौन सा डिस्काउंटिंग फैक्टर ले रहे हैं, कौन सा ग्रोथ फैक्टर ले रहे हैं और ये कहाँ से आपको नंबर उठाना चाहिए। इसके लिए मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर किसी को भी ये नंबर्स निकालने हैं तो सबसे पहले उसको डिस्काउंटिंग फैक्टर लेना चाहिए कि आज की तारीख में आने वाले समय में इन्फ्लेशन क्या हो सकता है।
हम्म। हम्म।
और दूसरी चीज़, अगर उसे ग्रोथ का नंबर लेना है तो ग्रोथ के नंबर को उसको ये लेना चाहिए कि ये कंपनी किस इंडस्ट्री में डील करती है और वो इंडस्ट्री का पर्टिकुलरली सी क्या चल रहा है।
हम्म।
वो सी का परसेंटेज वो लेंगे तो वो काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है उनको।
इंडस्ट्री का।
इंडस्ट्री का सी लेना चाहिए जिससे उन्हें हेल्प मिलेगी कि उनका कैश फ्लो क्या रह सकता है। तो इसी प्रकार से हम सी लेंगे और जिससे आप intrinsic value को निकाल सकते हैं और आपकी इन्वेस्टिंग कर सकते हैं।
तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें समझ आई। एक तो यहाँ पे डिस्काउंटिंग फैक्टर जो आपने लिया वो इंपॉर्टेंट है, मेरे हिसाब से इन्फ्लेशन से थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे तो बेटर रहेगा। दूसरी चीज़ ग्रोथ, जैसे इन्होंने बोला कि आप इंडस्ट्री की ग्रोथ देखिए, जिस भी इंडस्ट्री के अंदर वो कंपनी डील कर रही है उस इंडस्ट्री की किस हिसाब से सी ए जी आर चल रहा है, तो वो दो फैक्टर लेने इंपॉर्टेंट है। और आपके पास थोड़ा सा प्रीवियस डेटा होना चाहिए, लिस्टेड कंपनीज का तो आपको मिल ही जाता है। अब यहाँ पर, यहाँ पर दो चीज़ें रह गई हैं। हमने बात करी थी कि intrinsic value निकालने के लिए एक तो discounted cash flow method है, एक अर्निंग मेथड है और दूसरा है आपका डिविडेंड मेथड।
जी।
अब अगर उसे एक्सप्लेन करने जाएंगे तो और टाइम लग जाएगा, बट डेफिनेटली आई थिंक इस वीडियो से आपको काफ़ी वैल्यू मिल चुकी है। अगर आप चाहते हैं कि अर्निंग मेथड के ऊपर और डिविडेंड मेथड के ऊपर भी वीडियो बनाई जाए, सो आप नीचे लिख दीजिएगा वी वांट मोर वीडियो, जिससे हमें समझ आ जाएगा कि आपको आने वाले टाइम में और ज़्यादा सीखने की चाहत है, क्यूरोसिटी है। सो यहाँ से आप कंटिन्यू कर सकते हैं।
जी, तो Pushkar जी, मैं हमारी ऑडियंस को बताना चाहूँगा कि हमारी एक सेबी रजिस्टर्ड कंपनी है। जो भी निवेशक होता है उसे एक प्रॉपर सिंगल कॉल हम देने की कोशिश करते हैं जो वो प्लेटफॉर्म से खरीद सकता है। दूसरी चीज, एक एनालिसिस भी कोई खरीद सकता है जहां से उसे प्रॉपर लेवल्स मिल सकते हैं अपने कन्विक्शन को इंक्रीज करने के लिए और मार्केट में पार्टिसिपेट करने के लिए, प्रॉफिट बनाने के लिए। इसके अलावा थर्ड चीज़ ये है कि हर किसी को अपने तरीके से अगर कोई सर्विसेज को कस्टमाइज करना है तो वो प्रॉपरली प्लेटफॉर्म में आके अपने हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से चीज़ों को खरीद सकता है। चौथी चीज़ बहुत ही अफोर्डेबल है, लो कॉस्ट से स्टार्ट होता है, सिर्फ और सिर्फ थर्टी नाइन रुपीज़ से हमारी सर्विस स्टार्ट होती है। कि इंटेलिसिस एक सेबी रजिस्टर्ड कंपनी है और हम लोग एडवाइजरी प्रोवाइड करते हैं जिसमें प्रॉपर स्टॉप लॉस और टारगेट दिए जाते हैं, जिसमें पूरी हैंड होल्डिंग दी जाती है टिल एग्जिट। तो जो भी ट्रेडर निफ्टी बैंक निफ्टी के फ्यूचर और निफ्टी बैंक निफ्टी के ऑप्शन में काम करते हैं, जैसे कि कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन, वो लोग हमारी एडवाइजरी लेने के लिए साइन अप कर सकते हैं। साइन अप करने के लिए डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक दी गई है, उसे यूज कर सकते हैं।
Very nice. So I hope आज की वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। सो, अब हम नेक्स्ट वीडियो में एक फाइनल वीडियो पर आने वाले हैं और definitely that is going to be a transformational video. उसे आप मिस मत कीजिएगा। उसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली तो लाइक करिएगा और शेयर तो ज़रूर कीजिएगा और लोगों को बताइएगा कि इस वीडियो को देखना क्यों ज़रूरी है। सो, इसी तरीके की पावरफुल वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। तब तक के लिए you go self made and जय हिंद।